Hello students, Three Men In A Boat, term two, chapter two. इस दूसरे चैप्टर में हमें जेरोमन की बोट यात्रा के बारे में बताया है कि जेरोम ने बोट को साफ करने के लिए सबको कहा तो दोनों मान गए और बोट साफ करने के साफ करने लगे। बोट की जो कहाड़ी होती है उसको जॉर्ज के शर्ट से जेरोम ने साफ करने लगा। वो वे तीनों मैग्ना कार्टा आइलैंड पहुंचे, जहां उन तीनों ने चार्टर पे अपनी अपनी साइन की थी। वह वही प्लेस था जहां उस प्लेस के बारे में कहा जाता है कि हेनरी अष्टम नाम का बॉय एनी बॉलिन नाम की लड़की से मिला था। जेरोम उनके दोस्तों से कहा उन्होंने कि ऐसी जगह रहना बहुत ही मुश्किल है जहां पर केवल दो प्रेमी ही रहते हो। उनके घर पर जाना यानी कि मानो बिन बुलाए मेहमान जैसा होता है। अंत में आगे चलना ही ठीक समझकर वह तीनों डेडचेट नाम की जगह पहुंचे, लेकिन वहां पर उन तीनों को किसी भी बार में बैठने को न मिला। पूरी तरह वो थक चुके थे। वो तीनों सोचने लगे कि वहीं पर वो तीनों मर जाएंगे। ऐसी सिचुएशन में एक मैन वहां पे एक आदमी आया और इन तीनों को ले गया और तीनों को खाना खिलाया और रेस्ट करने के लिए घर भी ले गया। यह सब हो जाने के बाद अगले दिन वो मंकी आइलैंड गए और वहां पर उन्होंने लंच में बिन पका हुआ नॉनवेज खाया। उनके पास जो पाइनएप्पल का टीन था वो तीनों ने बहुत ट्राई की, उसके बाद भी वो खुला नहीं। आगे वो तीनों एक नदी में आगे बढ़ने लगे। Thank you.